चलिए बच्चे अब एक नेक्स्ट पढ़ते हैं कि microbes इन इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट। ठीक है, इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स में जो microbes का यूज़ होता है वो कैसे होता है, तो चलिए इसको भी समझने की बात करते हैं। देखो इंडस्ट्रीज़ में भी microbes का यूज़ बहुत से प्रोडक्ट की सिंथेसिस में किया जाता है। बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं जैसे ह्यूमन बीइंग के लिए जो वैल्यूएबल होते हैं खासतौर पे, जैसे बेवरेजेस और एंटीबायोटिक्स इसके कुछ एग्जाम्पल हैं। ठीक है, बेवरेजेस और एंटीबायोटिक्स को हम लोग क्या कर सकते हैं, इसके एग्जाम्पल मान सकते हैं। अब, अब आप देखें जब भी इंडस्ट्रियल स्केल पर प्रोडक्शन करना होगा तो इसके लिए बहुत बड़े वेसल्स, वेसल्स एक प्रकार के बर्तन हो सकते हैं, आप ये कह सकते हो, है ना, या इंस्ट्रूमेंट्स जरूरत पड़ती है जिन्हें हम फर्मेंटर्स कहते हैं। ये फर्मेंटर्स हैं बेटा, ये सारे जो आपको दिखाई दे रहे हैं ना, ये these are the fermenters. ठीक है, ये सभी क्या हैं, ये फर्मेंटर्स हैं। अब जब भी हम फर्मेंटर्स की बात कर रहे थे तो फर्मेंटेड बीवरेजेस सबसे पहले देख लेते हैं। हमने बात की थी बेवरेजेस और एंटीबायोटिक्स में, तो हम दोनों को देख लेते हैं। फर्मेंटेड जो होते हैं बेवरेजेस की बहुत ही एंशियंट टाइम से, ठीक है, बहुत ही एंशियंट टाइम से हम क्या कर रहे हैं, से ईस्ट का use wine, beer, whisky, brandy और रम जैसे बेवरेजेस या पेय पदार्थ बनाने के प्रोडक्शन में किया जा रहा है। तो ईस्ट का यूज़ कर रहे हैं हम लोग इन सब में। ठीक है, तो इस पर्पस के लिए सेम ईस्ट का यूज़ किया जाता है और उस ईस्ट का नाम क्या है, अगर कोई पूछे तो बोलिएगा सैक्रोमाइसिस सेरिवेसाई। सैक्रोमाइसिस सेरिवेसाई का यूज़ करते हैं। जो ब्रेड बनाने के लिए यूज़ करते थे ना, वही वेवर्स बनाने में भी यूज़ होती है, इसलिए इसे इसलिए ब्रीवर्स ईस्ट कहते हैं। एथेनॉल के प्रोडक्शन के लिए इनका यूज़ माल्टेड सीरियल्स और फ्रूट जूस के फर्मेंटेशन में भी किया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, आप यहाँ पर समझने की बात है। बच्चों क्लास इलेवेंथ में हम लोगों ने पढ़ा था कुछ मेटाबॉलिक रिएक्शंस को, जिसमें ईस्ट के द्वारा हम लोग एथेनॉल का प्रोडक्शन करते थे। तो फिलहाल हम लोग बात कर रहे हैं, चलिए, तो डिफरेंट टाइप्स की, की जो अल्कोहलिक ड्रिंक्स है उसको हम लोग फर्मेंटेशन में जो रॉ मटेरियल है उसके टाइप्स और प्रोसेसिंग पर डिपेंड करता है। ठीक है, अब ये जो प्रोसेसिंग होती है वो विथ डिस्टिलेशन भी हो सकती है और विदाउट डिस्टिलेशन भी होती है। कि डिपेंड करता है raw material used for fermentation पर कि जो प्रोसेसिंग है वो कैसी होगी, और उसी प्रोसेसिंग के द्वारा ही अल्कोहलिक ड्रिंक्स अलग-अलग प्रकार की मिलती हैं। जैसे वाइन और बियर बिना डिस्टिलेशन के प्रोड्यूस होती हैं, वाइन और बियर विदाउट डिस्टिलेशन के प्रोड्यूस होती हैं, जबकि विस्की की बात की जाए, ब्रांडी और रम की बात किया जाए तो इनको डिस्टिलेशन का यूज़ करके बनाया जाता है। तो फर्मेंटेशन प्लांट्स का एक फिगर है आपको दिया गया है इसमें कि कैसे फर्मेंटेशन प्लांट होते हैं। तो आप यहाँ पर देखिए कुछ कुछ इस प्रकार के फर्मेंटेशन प्लांट्स होते हैं। These are this this is the fermentation plant. तो फर्मेंटेशन प्लांट्स का एक ये फोटोग्राफ आपकी ये जो इमेज है, एक फिगर है 10.5 ये दिया गया। अब फर्मेंटेशन का दूसरा यूज़ हम लोग करते हैं एंटीबायोटिक्स में। तो चलिए एंटीबायोटिक्स को समझते हैं। सबसे पहला काम, अब जब एंटीबायोटिक्स को देख रहे हैं तो antibiotics produce by microbes are regarded as one of the most significant discoveries of the twentieth century. Microbes के द्वारा जो प्रोड्यूस एंटीबायोटिक्स हैं उनको ट्वेंटी सेंचुरी की सबसे महत्वपूर्ण डिस्कवरी माना जाता है और इसे ह्यूमन के वेलफेयर के लिए और सोसाइटी के वेलफेयर के लिए एक महान उपलब्धि माना जाता है। अब एंटी एक ग्रीक वर्ड है। एंटी क्या है? Anti is a Greek word. अब ये ग्रीक वर्ड आया कहाँ से, चलिए इसको भी देखते हैं। Anti is a Greek word है, इसका मतलब होता है अगेंस्ट और बायो का मतलब होता है लाइफ। तो डिजीज काजिंग ऑर्गेनिज्म के के मीनिंग में इसको लिया जाता है, ठीक है, इस कॉन्टेक्स्ट में इसको यूज करते हैं। जबकि ह्यूमन के कॉन्टेक्स्ट में यह प्रो लाइफ है, ना कि अगेंस्ट लाइफ है। ध्यान देना, ह्यूमन के कॉन्टेक्स्ट में ये क्या है, ये प्रो लाइफ है, not against life है। तो एंटीबायोटिक्स वह केमिकल सबस्टेंसेस हैं जिनका प्रोडक्शन कुछ microbes के द्वारा होता है और ये डिजीज कॉजिंग microbes को किल कर देते हैं और उनकी ग्रोथ को रिटार्ड कर देते हैं, उनकी ग्रोथ को धीमा कर देते हैं। जो, जो डिजीज कॉजिंग जो microbes हैं उनको किल करते हैं और उनकी ग्रोथ को रिटार्ड भी कर देते हैं, ठीक है। आप लोगों ने एक बहुत कॉमन सा नाम है सुना होगा सभी लोगों ने, सबसे पुरानी एक एंशिएंट एंटीबायोटिक्स थी पेनिसिलिन, ठीक है। तो डिस्कवर्ड एंटीबायोटिक पेनिसिलिन था जो एक बाई चांस डिस्कवर हो गया था, it is a chance discovery. Alexander Fleming का नाम आपको याद रखना है, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ये क्या कर रहे थे, स्ट्रेप्टोकोकाई बैक्टीरिया पे काम कर रहे थे। तब उन्होंने ऑब्जर्व किया कि एक अनवाश्ड प्लेट पर कुछ माउल्ड ग्रो कर गए। उन्होंने क्या ऑब्जर्व किया कि एक अनवाश्ड प्लेट पर, अनवाश्ड प्लेट पर कुछ माउल्ड क्या कर रहे हैं, ग्रो कर गए और इनके चारों ओर स्ट्रेप्टोलोकाई ग्रो नहीं हो पा रहे। इनके ऊपर क्या है, स्टेफिलोकोकाई ग्रो वहाँ पर उस समय नहीं हो पा रहे थे उनके चारों ओर।
ठीक है, तो उन्होंने ये पाया कि इस माउल्ड के द्वारा प्रोड्यूस्ड केमिकल वो कारण हो सकता है जिसकी वजह से स्टेफिलोकोकाई ग्रो नहीं कर पा रहे, और माउल्ड पेनिसिलियम नोटेटम के नाम पर उसका नाम पेनिसिलिन रख दिया गया। पेनिसिलियम नोटेटम के नाम पर क्या रख दिया गया उनका नाम? उसका नाम पेनिसिलियम रख दिया गया। मोस्टली देखा जाए तो ये एक इफेक्टिव एंटीबायोटिक्स के रूप में इसके फुल पोटेंशियल को अर्नेस्ट चेन और हॉवर्ड फ्लोरी ने एस्टेब्लिश किया था। अर्नेस्ट चेन और हॉवर्ड फ्लोरी आपको याद रखना है, इन्होंने ही इस एंटीबायोटिक्स के फुल पोटेंशियल को एस्टेब्लिश किया था। क्या हुआ था, वर्ल्ड वार टू का टाइम चल रहा था, वर्ल्ड वार टू का टाइम चल रहा था। अमेरिकन सोल्जर्स को ट्रीट करने के लिए एंटीबायोटिक्स का उस समय वाइडली यूज़ किया गया, वाइडली यूज़ किया गया। और इस खोज के लिए फ्लेमिंग, चेन और फ्लोरी को, इन तीनों को, फ्लेमिंग, चेन और, और फ्लोरी को 1945 में डिस्कवरी के लिए नोबेल प्राइज़ मिला। याद रखिएगा 1945 में। ठीक है, तो पेनिसिलिन के बाद दूसरे microbes से और भी एंटीबायोटिक्स को प्यूरिफाई किया गया। तो एंटीबायोटिक्स ने एक डेडली डिजीज़ थी कई सारी, उन डेडली डिजीज़ के नाम हैं, उनको किल करने में, ठीक है, बहुत बड़ा रोल प्ले किया था। वो डिजीज़ थी जैसे प्लेग, हूफिंग कफ जिसे हम लोग काली खांसी कहते हैं, डिप्थीरिया जिसे गल घोटू कहते हैं, लिप्रोसी जिसे कुष्ठ कहते हैं। ठीक है, इसको ट्रीट करने के लिए हमारी क्षमता को बड़े स्तर पर इम्प्रूव किया, जबकि इससे पहले इन डिजीज़ों के कारण लाखों लोग इन डिजीज़ की वजह से मर जाते थे। तो आज ये समझ लीजिए कि आज हम लोग विदाउट एंटीबायोटिक्स ये इमेजिन नहीं कर सकते कि ये क्या चल रहा है। ठीक है, तो ऐसे बहुत सी चीज़ें हैं। तो चलिए फिर हम लोग थोड़ा सा देखते हैं केमिकल, एंजाइम्स और अदर बायोएक्टिव मॉलिक्यूल्स को। तो नेक्स्ट अपना है chemicals, enzymes and other bioactive molecules.